नमस्ते एबरिवन आप लोग भी फेटी लीवर और कोलस्टर हाई से परिशान है तो आपने ये दबाई बनाना के खाए जरूर लाब होगा क्यूंकि साथ में जो आप मेडिशन ले रहे वो भी खाते राए और ये साथ में ये भी आप खाते राए तो बहुत है अच्छा और बहुत जल्दी आपको लाब मिलेगा उसके लिए मैंने लियाए अद्रक और लस्युन आफ लियाए ओनियान हाफ मैने लियाए निम्बु औ और मैंने एक टुकुला डाल जी निकाली आए ये सब मैंने दो के अच्छे से काटके रखाए अब यहां में इसको उबाल लेंगे कि मैं एक फराइवें में में मैंने दो गिलास पानी डालाए मैं थोड़ी बना के आपको दृखाओंगी आको जितना बनाए उतना ज्यादा पानी आपने डाल ना जैसे एक अपते के लिए बना तो आप चार गिलास पानी डाले और यह जो लशन अध्रक का मात्र है आप बढ़ा सकते अभी मैं इसमें डालूंगे अध्रक तीन में लसन डाल रहती हूं इसमें डालेंगे निंबु के छिलका नहीं उतारना छिलका सइथ आपने डालना है यह सब आप पकाएंगे जब तक यह सूके दो गिलास पानी एक गिलास नहीं रहता तब तक आप आमने इसको पकाना है दस से बारा मिनेट अच्छे से इसको उमाल ना दे तेज ग्यास तेज रखे उसके बाद आम इसको ठंड़ा होने के बाद फिर पीछ लेंगे देखे मैंने इस तरह ग्रेन की आए अगर आपको थोड़ा पीने में मुश्किल लगता है तो इसको आप छान सकते छान के ठंड़ा होने के बाद आभी किसी कांच के साब सुत्री बोटल में आप बरके रखे और तीन-चार दिन तक आप मोनिंग इविनिंग को आप तीन-ती मज के हिसाब से आप यह खाए यह बहुत ही अच्छा है अगर आपको कोलस्टर बढ़ा हुआ और फैटी लिबरे या फिर खूल गाड़ा यह बहुत ही अच्छा है यह करके जरूर देखे और जरूर लाग उठाए अगर यह रेशेपी आप ट्राई करें अगर अच्छा ल